दिग्गज फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के सहयोग से बनाई गई अपनी कोविड 19 वैक्सीन को दुनिया भर से वापस ले रही है। जी हां, कंपनी ने ब्रिटेन की एक अदालत में वैक्सीन के खतरनाक साइड इफेक्ट की बात स्वीकार की थी। इसके एक महीने बाद ही यानी अब कंपनी ने यह कदम उठाया है। नमस्कार, स्वागत है आपका Citizenpost में। मैं हूं Minu Verma. Pharma company AstraZeneca ने भारत में कोविशील्ड और यूरोप में वैक्सजेवेरिया के रूप में बेची जाने वाली अपनी कोविड 19 वैक्सीन के मार्केटिंग ऑथराइजेशन को वापस ले लिया है। जी हां, अब इसका इस्तेमाल यूरोपीय संघ में नहीं किया जा सकेगा। हालांकि आपको बता दें कि फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका ने 5 मार्च को वैक्सीन वापस लेने के लिए आवेदन किया था, लेकिन यह 7 मई से लागू हो गया है। रिपोर्ट के अनुसार लाखों जान बचाने का श्रेय लेने वाली एस्ट्राजेनेका ने फरवरी में हाईकोर्ट को सौंपे गए एक कानूनी दस्तावेज में स्वीकार किया था कि उसकी कोविड 19 वैक्सीन बहुत ही दुर्लभ मामलों में लेकिन टीटीएस का कारण बन सकती है। टीटीएस मतलब थ्रोम्बेटिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक सिंड्रोम। यह एक दुर्लभ दुष्प्रभाव है जिसके कारण लोगों में खून के थक्के जमने लग सकते हैं और प्लेटलेट्स की संख्या भी कम हो सकती है। बता दें कि ब्रिटिश स्वीडिश मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल पर भी ब्रिटेन के हाई कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। 50 से ज्यादा कथित पीड़ितों ने यह मुकदमा दायर किया था। हालांकि आपको यह भी बता दें कि एस्ट्राजेनेका ने कहा है कि वैक्सीन को कमर्शियल कारणों से वापस लिया जा रहा है और इसका अदालत के मामलों से कोई लेना देना नहीं है। चलते चलते आपको याद दिला दें कि भारत में एस्ट्राजेनेका की इस वैक्सीन का प्रोडक्शन अदार पूनावाला की company Serum Institute of India ने किया था। कंपनी ने इस वैक्सीन को कोविशील्ड के नाम से बाजार में लॉन्च किया था। भारत में ये वैक्सीन अब तक करोड़ों लोगों को लग चुकी है। देश और दुनिया की तमाम ऐसे ही जानकारी से अपडेटेड रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। पसंद आया हो वीडियो तो लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय देना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।